आज की इस वीडियो में आप लोग को एक न्यू जॉब और वैकेंसी का अपडेट देने वाला हूं, जो कि आ रही है NIELIT recruitment 2021 की तरफ से। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक फ्रेशर्स वालों के लिए ये वैकेंसी निकली है, जिनमें कि आपको सैलरी छप्पन हज़ार एक सौ पर मंथ मिलने वाली है। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि टेक्निकल फील्ड की ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर आपको सभी लिंक पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। Ministry of electronics and information technology की तरफ से वैकेंसी निकली है, national institute of electronics and information technology. ये आप लोगों का जो इसका डेट देख सकते हैं बीस बारह दो हज़ार इक्कीस के डेट में रिलीज़ की गई है। और इसका अगर आप लोग लास्ट डेट देखोगे तो ये आप लोग को यहाँ पर दिख जाएगा अट्ठारह एक दो हज़ार बाईस आप लोग का लास्ट डेट है। अगर आप लोग एलिजिबल होते हैं तो यहीं से इसको क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दे दूंगा। उससे पहले जानना जरूरी है कि कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है। तो ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है, एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ है, इसमें सभी कुछ डिटेल्स में दिया गया है। तो आप लोग इसमें देख करके आसानी से समझ सकते हैं कि कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है। इसमें जो साइंटिस्ट बी के पोस्ट पे ग्रुप ए में इसमें वैकेंसी निकली है, जो कि लेवल टेन का सैलरी मिलने वाला है। छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर के एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। इसमें जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं क्वालिफिकेशन है बी बी टेक अगर आप लोग इसमें किए हैं और M C A, M E, M tech किए हैं तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। कौन-कौन से ब्रांच हैं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें कि ब्रांच और सब ब्रांच दोनों मिला करके दिया गया है, जिनमें कि लगभग लगभग इसमें कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन से रिलेटेड लगभग लगभग सभी ब्रांच है। आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सब ब्रांच जो भी आता है ये स्ट्रीम में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन और कंप्यूटर साइंस। हालांकि ये दोनों ब्रांच से बहुत कम वैकेंसी निकलती है, तो बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि इन दोनों ब्रांच का वैकेंसी बताने के लिए, तो ये वैकेंसी आप लोग के लिए है, आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इनमें आप लोग का रिटन टेस्ट, ऑब्जेक्टिव टाइप्स आपका क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, रिटन टेस्ट होगा, उनके आधार पर आपको इसमें सिलेक्शन मिलने वाली है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया में जहाँ पर भी ज़रूरत होगा आप लोग को इसमें पोस्ट किया जाएगा। How to apply, कैसे अप्लाई करना है, तो मैंने आप लोग को बताया कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दे दूंगा, उस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग को ये पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। और अगर आप लोग इसके सिलेबस के बारे में देखना चाहते हैं तो यहीं पर सिलेबस आपको मिल जाएगा। अगर आप लोग रजिस्टर कर लिए होंगे तो यहाँ पर क्लिक करके लॉगिन करके भी देख सकते हैं। अगर नहीं पता कैसे अप्लाई करना है तो इस पर क्लिक करके आप लोग को डिटेल्स में यहाँ पर बता दिया जाएगा आप डिटेल्स प्रोसेस कैसे अप्लाई करना है। लास्ट डेट जो है अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस है, तो इस डेट से पहले ज़रूर से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो एप्लीकेशन फ़ी है, जो भी ऐसे candidate S C, S T, P W D या वोमेन कैंडिडेट हैं उन लोगों के लिए चार सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी है और जनरल ऑल अदर कैंडिडेट के लिए इसमें आठ सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी आपको देखने के लिए मिलेगा।
इसमें सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो कि रिटन टेस्ट होगा थ्री आवर का, 120 आपका क्वेश्चंस पूछा जाएगा, zero point two five one fourth का नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने के लिए मिलेगा। और डिटेल्स में ये आप लोग सिलेबस डाउनलोड कर लीजिएगा, इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको ये चीज़ देखने के लिए मिल जाएगा। ये देख सकते हैं जो आपका रिटन टेस्ट का लोकेशन है, ये सब लोकेशन पर आपका रिटन टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सभी को लिए सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन के टाइम में अप्लाई करते टाइम आपको ज़रूरत पड़ेंगे, तो आप लोग इसको देख करके आप लोग अप्लाई करने के लिए जा सकते हैं। कट ऑफ डेट जो है इसका अठारह एक दो हज़ार बाईस है, तो इस डेट से पहले जो भी डॉक्यूमेंट है आपका बना रहना चाहिए, आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है इस डेट से पहले का होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस आपका जो भी मार्क आप स्कोर कीजिएगा रिटन टेस्ट में, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद आप लोग का सिलेक्शन देखने के लिए मिलेगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आप लोगों को बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह गया हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप लोग ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर मैं ये पीडीएफ डाल देता हूँ, आसानी से वहाँ से इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं।